जय हिंद दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? तो आज हम बात करने वाले हैं IPL के मैच नंबर 54 के बारे में। दोस्तों ये जो मैच है वो मुंबई वर्सेस बेंगलोर के बीच में खेला जाएगा कल शाम साढ़े सात बजे। तो साढ़े सात बजे ये मुकाबला खेला जाएगा। तो मैं इसी मैच की पूरी पांच टीम की कॉम्बिनेशन प्लस मैं आपको फुल मैच डिटेल इस कंप्लीट वीडियो में बताने वाला हूं, जिसके मदद से आप 100% विनिंग कर पाएंगे हेड टू हेड, एसएल और जीएल। तो तीनों ही फॉर्मेट में अगर जीतना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा ही फॉलो करेंगे। इस वीडियो में आपको पिच रिपोर्ट मिल जाएगा, साथ में टीम कंपेरिजन मिल जाएगा, उसके साथ में आपको प्लेयर स्टेटस मिल जाएगा, कौन से प्लेयर इस मैच में चलेंगे, किनको रखना है अपने टीम में हेड टू हेड में, किनको एसएल में रखना, किनको जीएल में रखना, वो सारा कुछ डिस्कस करेंगे। कौन विकेट्स लेंगे, कौन रन्स बनाएंगे, वो उसके बारे में भी डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है और आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है अगर आप कल के मैच में और आज के मैच में जीतना चाहते हैं। तो दोस्तों पूरे वीडियो को फॉलो करें और रेगुलर जीतने के लिए अगर आप रेगुलर जीतना चाहते हैं तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लेंगे, क्योंकि जो हमारा टीम होता है वो जेन्युइन टीम होता है और 100% विनिंग आपको करवा कर देती है। हमारे जैसा टीम आपको कोई भी कहीं भी यूट्यूब चैनल पर नहीं मिलेगा, तो हमारे चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लेंगे। तो चलते हैं दोस्तों, ये जो मैच है वो पहले कौन से स्टेडियम में होने वाली है उसकी बात कर लेते हैं। पांच कॉम्बिनेशन तो आपको मिलेगी, वो वीडियो के अंत में मिलेगी, वो पांच रेफरेंस टीम रहेगी, उस टीम को भी आप लगा सकते हैं और उसके साथ में अगर कुछ चेंजेस करना चाहेंगे तो वो भी करके अपना टीम लगा सकते हैं। तो जो ये मैच है वो वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा, जो कि मुंबई के लिए होम ग्राउंड होने वाला है। हालांकि दोस्तों ये जो मैच है, जो ये पिच है, इस पर जो स्पिनर्स को 40% का सपोर्ट रहता है और पेसर को 60% का सपोर्ट रहता है। एवरेज स्कोर 180 रनों का स्कोर बनता है, इससे ज़्यादा भी बन सकता है, लेकिन हालांकि वानखेड़े स्टेडियम जो कि थोड़ा बड़ा स्टेडियम माना जाता है, लेकिन बैटिंग फ्रेंडली मानी जाती है जो स्टेडियम है। हालांकि दोस्तों एक चीज़ और बात कर ले कि बैंगलोर और मुंबई के बीच में दोनों ही में बड़े-बड़े बैट्समैन हैं, तो रन्स बनने की संभावना बहुत ही अच्छे खासी होगी। ऑल ओवर दोस्तों ये जो पिच है कल के मैच में बैलेंस बिहेव करेगी, मतलब विकेट्स भी गिरेंगे और रन्स भी बनेंगे, तो उसी हिसाब से आपको अपना टीम लगाना होगा ताकि आप ईजिली मैच को जीत पाएँ। तो चलते हैं अब आगे और भी बढ़ते हैं, पहले कुछ इन्फॉर्मेशन दे दें और भी जो पॉइंट टेबल चल रहा है उसके बारे में। तो पॉइंट टेबल की बात करें तो जो ये गुजरात की टीम है देख पा रहे ग्यारह मैच में आठ मैच जीत के टॉप में है। चेन्नई भी ग्यारह मैच में छः मैच जीती है, सेकेंड नंबर पे है। और लखनऊ की टीम ग्यारह मैच में पाँच में ये तीसरे नंबर पे है। पाँच मैचेस बहुत ही लोग जीते हैं, यहाँ पे देख पा रहे होंगे पाँच का ब्यौरा, यहाँ पे सात लोग मतलब सात नंबर तक पाँच मुकाबले जीते हैं। तो अभी ये जो फार्मूला है, मतलब जो ये पॉइंट टेबल है वो चेंज होते रहेगा और अभी किसी के पक्के दावेदारी नहीं कि कौन फाइनल्स में मतलब कौन क्वालिफाई करेगा। हालांकि दो टीम तो लग रही है गुजरात और चेन्नई, लेकिन फिर भी पड़ला यहाँ पे बदल सकता है क्योंकि सभी टीम पीछे से लाइन में है। हालांकि दोस्तों इस मैच में आरसीबी की बात करें तो इस मैच को जीतने की संभावना इनकी बहुत ही ज़्यादा रहेगी। हालांकि मुंबई भी अच्छी परफॉर्मेंस कर रही है, मुंबई देख पा रहे होंगे छठे नंबर पे और पाँचवें नंबर पे आरसीबी है, तो दोनों ही जीत कर ऊपर आने की कोशिश करेंगे इस मैच में। मुझे लगता है बैंगलोर इस मैच को जीतेगी। आपकी प्रेडिक्शन, मेरी प्रेडिक्शन यहाँ पे बैंगलोर की तरफ से, अगर आप चेंजेस करना चाहते हैं, मतलब अपने तरफ से कुछ प्रेडिक्शन लगाना चाहते हैं तो हमारे कमेंट सेक्शन खुला है, वहाँ पर जाकर आप कमेंट कर सकते हैं।
अब चलते हैं दोस्तों आपको प्लेयर एनालिसिस बताते हैं कि कौन से प्लेयर इस मैच में चलेंगे और किनको अपनी टीम में आपको रखना है और किनको नहीं रखना है। रिसेंट के पांच मुकाबले की मैं यहाँ पे आपको एनालिसिस बताऊंगा, जिससे आपको समझ में आएगा कि कौन से प्लेयर किस मैच में चले हैं और किस मैच में नहीं चले हैं और इस मैच में चलेंगे कि नहीं चलेंगे। हालांकि दोस्तों डुप्लेसिस की बात करें, ये रेगुलर चलते हैं, मात्र एक मैच में ये 26 पॉइंट दिए हैं। हालांकि रिसेंट के पांच मुकाबले में बहुत ही बेहतरीन चले हैं और यहाँ पे ये जो दोस्तों जो कि ऑरेंज कैप होल्डर भी हैं और हर मैच में रन्स बनाते हैं। इस मैच में भी आपको रन बना कर देंगे और की प्लेयर और सेफ प्लेयर के तौर पर रहेंगे। हालांकि कप्तान और वाइस कप्तान बनाना चाहेंगे तो आप हेड टू हेड और एसएल के लीगों में बनाएंगे, ग्रैंड लीग में इनको अवॉइड कर सकते हैं आप। कैमरन ग्रीन की बात करिए, बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही करते हैं, इसलिए इनका थोड़ा सा पलड़ा भारी रहता है, मतलब इनको हर मैच में रखना ज़रूरी हो जाता है क्योंकि ये बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही करते हैं। हालांकि रिसेंट के कुछ मैच देखेंगे तो ये फ्लॉप ही चले हैं, मात्र एक मैच में 62 का बड़ा स्कोर दिए हैं, उससे चार मैच में पाँच मैच में फ्लॉप ही चल रहे हैं, एक मैच में 151 का भी दिए हैं। तो इस मैच में मुझे लगता है ये अच्छे स्कोर दे सकते हैं और इनको ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हैं कप्तान और मिनी जीएल में भी ट्राई कर सकते हैं। ईशान किशन की बात करें तो फ्लॉप रहने वाले इस मैच में भी, हालांकि कभी कभी चलते हैं, देख पा रहे होंगे एक मैच पाँच मैच में एक मैच में मात्र चले हैं और इस मैच में भी फ्लॉप रहेंगे, तो इनको अगर रखना चाहते हो तो रख सकते हैं या फिर मुझे लगता है इनको अवॉइड भी कर सकते हैं आप। विराट कोहली चल भी सकते हैं और नहीं भी चल सकते, फिफ्टी फिफ्टी का ऑप्शन यहाँ पे रहेगा। पिछले मैच में पचास रन का स्कोर बनाए हैं, इस मैच में मुझे लगता है कि जल्दी आउट होंगे, तो इनको आप अगर कप्तान और वाइस कप्तान ट्राई करना चाहते हैं तो मिनी जीएल में ट्राई करेंगे। ग्रैंड लीग में एज यूजुअल इनको सिर्फ खिलाएंगे और सेफ प्लेयर के तौर पर इनको रखेंगे। सूर्य कुमार यादव भी इस मैच में फ्लॉप रहने वाले हैं। हालांकि दोस्तों रिस्की प्लेयर के तौर पे इनको भी कप्तान बना सकते हैं, हालांकि कभी भी चल सकते हैं, लेकिन ये इस मैच में फ्लॉप रहने वाले हैं। कप्तान बनाकर ट्राई कर सकते हैं एज अ रिस्की पिक के तौर पे। पीयूष चावला की बात करें, पीयूष चावला इस मैच में विकेट इनको नहीं मिलेगा, हालांकि हर मैच में इनको विकेट मिलता है, लेकिन इस मैच में ये खाली हाथ रहेंगे। साथ में ग्लेन मैक्सवेल की बात करें तो ग्लेन मैक्सवेल अच्छे फॉर्म में थे, कुछ मैचों में फॉर्म दिखाए थे, लेकिन अब इनका बल्ला शांत है, साथ में बॉलिंग से भी विकेट्स नहीं ले पा रहे हैं। लेकिन इस मैच में ये एक विकेट और साथ में कुछ अच्छे रन्स बना कर देंगे और आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे कप्तान और वाइस कप्तान के ग्रैंड लीग के लिए, तो ज़रूर इनको ट्राई करें दोस्तों, तीनों ही फॉर्मेट में आपको फ़ायदा हो जाएगा। मोहम्मद सिराज की बात करें, पिछले मैच में भी विकेट इनको नहीं मिला है और उससे पहले एक एक विकेट लेते आ रहे हैं। इस मैच में इनको एक विकेट मिल सकता है, तो इनको ट्राई कर सकते हैं अपनी टीम में। हालांकि कप्तान और वाइस कप्तान मत बनाइएगा, आपको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। वसंतु हसरंगा की बात करें तो इस मैच में इनको एक विकेट मिल सकता है। हालांकि दोस्तों इनको बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही के लिए रखा गया ऑलराउंडर के लिए, लेकिन ऑलराउंडर में कोई भूमिका ये निभा नहीं रहे हैं, लेकिन अगर बॉलिंग करने आते तो एक विकेट निकाल कर देंगे। हालांकि कप्तान और वाइस कप्तान आपको नहीं बनाना है इनको। जॉश हेजलवुड की बात करें तो ये हर मैच में विकेट लेते हैं, दो तीन मैच ही खेले हैं अभी तक इस IPL में और हर मैच में इनको विकेट मिला। इस मैच में भी आपको दो विकेट निकाल कर दे सकते हैं, तो इनको कप्तान भी ट्राई कर सकते हैं अपने टीम में, जिसका आपको फ़ायदा हो सकता है। तिलक वर्मा पिछला मैच नहीं खेले हैं, इस मैच में मुझे लगता है खेलेंगे तो आपको अच्छा स्कोर बनाकर दे सकते हैं, तो ट्राई इनको ज़रूर करेंगे। रोहित शर्मा की बात करें, फ्लॉप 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 एकदम फ्लॉप ही चल रहे हैं, तो इस मैच में ये बड़ा स्कोर बना सकते हैं, एज अ रिस्की प्लेयर के तौर पे इनको कप्तान बना सकते हैं अपने ग्रैंड लीग के टीम में और एसएल के लीगों में भी ट्राई कर सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है ग्रैंड लीग में ही इनको ट्राई करें तो आपको फ़ायदा ज़्यादा होगा। महिपाल लोमरो की बात करें, पिछला मैच में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिए हैं, इस मैच में बीस या तीस रन बना सकते हैं, तो इनको एज अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं, लेकिन कप्तान और वाइस कप्तान नहीं ट्राई करेंगे। टिम डेविड की बात करें, इनको मौका मिलता है इस मैच में तो बीस या तीस रन बनाएंगे। हालांकि पॉइंट्स आपको बीस या तीस ही पॉइंट देंगे, तो इनको आप एज यूजुअल ट्राई कर सकते हैं, एक दो मैचों में ट्राई कर लीजिएगा, एक दो टीमों में, हालांकि कोई फ़ायदा रखने से नहीं होगा आपको। जल्दी विकेट गिरती है मुंबई की तभी फ़ायदा होगा, नहीं तो मुझे नहीं लगता कि वैसे इनको फ़ायदा होने वाला है। करण शर्मा की बात करें तो इस मैच में एक विकेट निकाल कर देंगे, साथ में दिनेश कार्तिक फ्लॉप रहेंगे। और बात करें यहाँ पे वडेरा की, तो वडेरा भी फ्लॉप रहेंगे। जोफ्रा आर्चर एक या दो विकेट ले सकते हैं, इनको ट्राई कर सकते हैं आप। और ए खान की बात करें तो ए खान भी इस मैच में विकेट ले सकते हैं एक, और साथ में टी स्टूडिट की बात करें स्टुप्स की, तो इस मैच में ये चल सकते हैं, तो इनको भी कप्तान आप ट्राई कर सकते हैं। तो मैंने सारे प्लेयरों के बारे में बात कर लिया। अब चलता हूँ पांच कॉम्बिनेशन दिखाता हूँ जिससे आपको और भी फ़ायदा होगा और कैसे रेफरेंस टीम आपको यहाँ पे काम करेगी आपके लिए वो भी देख लेना है। हालांकि रेफरेंस ज़रूर है, लेकिन इन टीमों को आप एज यूजुअल हूबहू लगा सकते हैं, आपको फ़ायदा हो सकता है दोस्तों। तो चलते हैं पहले टीम की तरफ जो आपको इस मैच को जिता सकती है। पहला टीम हेड टू हेड का होगा। हेड टू हेड में देख पा रहे होंगे एज यूजुअल मैंने डुप्लेसिस को कप्तान बना दिया और वाइस कप्तान देख पा रहे हैं कैमरन ग्रीन को रखा है। आपके अपोनेंट भी इन्हीं दोनों के ऊपर के दाव खेलने वाले हैं या फिर विराट कोहली के ऊपर। तो अगर चेंजेस करना है तो आप कर सकते हैं या फिर सेम टीम से जा सकते हैं। इस टीम को आपको हेड टू हेड में लगानी है। इस टीम में देख पा रहे होंगे मैंने बॉलर्स चार छः रखे हैं और साथ में देख पा रहे बैटिंग के भी ऑप्शन है। तो बेहतरीन टीम ये भी है, इस टीम को आप ज़रूर लगाएं, आपको फ़ायदा हो जाएगा। ये मेरी दूसरी टीम है, जब रिस्की टीम मैंने इस टीम को बनाया है। आपको मैंने बताया था कि जो रोहित शर्मा और विराट कोहली दोनों ही रिस्की पिक है, फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है। तो हालांकि रोहित शर्मा की तो ज़्यादा चांसेस है चलने की, लेकिन विराट कोहली की फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है। तो इस मैच में ये चल सकते हैं और आपको ये टीम बहुत ही ईजिली विन करवा सकती है। इस टीम को आप ग्रैंड लीग में लगाएंगे और मिनी जेल में भी लगा सकते हैं, वहाँ भी आपको फ़ायदा देगी। इस टीम में देख पा रहे होंगे बॉलर्स भी हैं, बैट्समैन भी और परफेक्ट कॉम्बिनेशन है इस टीम की। अब चलते हैं ग्रैंड लीग की टीम दिखाते हैं जो आपको फ़ायदा दिलवा सकती है। तो दोस्तों ये ग्रैंड लीग की टीम है, यहाँ पर देख पा रहे होंगे मैंने कम परसेंटेज वाले प्लेयरों को ज़्यादा मौका दिया है। यहाँ पे कप्तान और वाइस कप्तान भी देख पा रहे होंगे कम परसेंटेज वाले प्लेयरों को ही रखा है। अगर ये टीम चलती है तो आपको फ़ायदा हो जाएगा। इस टीम में मैंने जोफ्रा आर्चर साथ में आपको ए रावत को रखा है, टिम डेविड को रखा है, तो थोड़ी सी रिस्की टीम है। इसमें विराट कोहली को मैंने यूज़ नहीं किया है। अगर चेंजेस करना है तो कर सकते हैं। ये मेरी तीस चौथी टीम है जिसको मैंने ग्रैंड लीग के लिए डिज़ाइन किया। इस टीम में बहुत ही खतरनाक ये आ, मतलब टीम है जिससे आप रिस्क लेकर इजीली विन कर सकते हैं। यहाँ पर देख पा रहे होंगे मैंने कप्तान स्टुप्स को बनाया है और वाइस कप्तान देख पा रहे होंगे खान को रखा है। चेंजेस आपके ऊपर है, कर सकते हैं या फिर बिल्कुल सेम टीम से जा सकते हैं। अब चलते हैं दोस्तों आखिरी टीम दिखाते हैं। ये भी थोड़ा रिस्की टीम है, मैंने बोला था पीयूष चावला को विकेट नहीं मिलेगा। एज अ रिस्की पिक मैं इनको वाइस कप्तान बनाया हूँ। अगर चेंजेस करना है तो आपके पास ऑप्शन हैं, रोहित शर्मा और साथ में कैरेमन ग्रीन। चेंजेस आपके ऊपर है, कर सकते हैं या फिर बिल्कुल सेम टीम से जा सकते हैं। तो ये मेरी पाँच कॉम्बिनेशन होती है, पाँचों कॉम्बिनेशन को आपको लगा लेना है। इनकेस इनमें से कोई चेंजेस होगी तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। ये रेफरेंस टीम थी, अगर हूबहू लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। और मैं फिर से एक बात दोहरा रहा हूँ कि हमारी टीम जेन्युइन होती है, हर बार आपको विनिंग करवाती है और हमारा चैनल भी आपको ही विनिंग करवाता है, आपके लिए ही बनाया गया है चैनल। आपको कहीं भी ऐसा चैनल टीम नहीं मिलेगा, तो ज़रूर हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।